दरीसस मंकी, इस मंकी के अंदर एक प्रोटीन होता है, एक एंटीजन होता है, आरबीसी के अंदर, इस सब्स्टांस को, इस केमिकल को बोलते हैं, आरेच एंटीजन, जो रीसस मंकी के ब्लड में मिलता है, आरेच एंटीजन, एक फेक्टर, एक प्रोटीन, यही प्रोटीन, सि human beings में भी मिलता है, उनके blood में भी मिलता है, RBC के membrane के उपर, और जिन व्यक्तियों में ये होता है, वो RH positive कहलाते हैं, ये वाला protein जिसमें भी होता है, और जिसके RBC lack करते हैं, ये वाला protein, ये वाला factor, ये वाला antigen, जिन में RH वाला antigen नहीं होता ना, RBC के उपर लगा हुआ, membrane में attached, ऐसे वाले human beings का RH negative blood group कहलाता है, वो कहलाते हैं, RH negative persons, human population में 80% approximately RH positive persons मिलते हैं, यदि एक RH positive person का blood, एक RH negative वाले में डाल दिया जाए, तो negative वाला उसके खिलाफ रड़ाई कर देगा, एलान कर देगा, antibodies produce कर देगा, अपने blood में, तो दोनों में fighting होगी, antibodies produce हो रही हैं, तो इस लिद्धान से डॉक्टर करते हैं, कि RH positive है, या RH negative ये देख कर रख्थ डाला जाता है, पेशेंट्स के अंदर, इसका मतलब human beings में, RH incompatibility भी हो जाती है, जब blood groups match नहीं करते, depending on the RH factor, RH antigen, तो example है, एक ऐसी expecting mother का, जो की RH negative है, यानि उनके RBC में, उस मदर के RBC में, कोई भी RH antigen नहीं है, RBC के अंदर, और by chance, जो fetus है, जो baby produce होना है, unborn child, वो RH positive है, उसके RBC में, RH का antigen है मौजूद, ये देखो, ये रहा, बनाया हुए मैंने नीला नीला से, मान लो, तो ऐसे में क्या होगा, क्या fighting होगी, क्या antigen के against antibody produce करेगा इसका blood, अभी नहीं, अभी नहीं, क्योंकि दोनों के bloods separated हैं, अभी दोनों के bloods एकदम fuse नहीं कर पारें, join नहीं कर पारें, separated हैं, इनके बीच में placenta है, एक दिवार है, तो बिल्कुल join नहीं कर पारें, mix नहीं हो रहें, लेकिन during parturation, यानि की child birth, labor, first delivery की बात हो रही है, तो यानि पहला child आई है, इस mother का, expecting mother का, तो क्या होगा, delivery के समय, थोड़ा सा खून, दोनों का mix हो जाएगा, mother और child का blood, और ऐसे में क्या होगा, मदर के अंदर antibodies produce हो जाएगी, against the fetus, against the fetal blood, RH positive fetus, लेकिन ये मामला बड़ा संभला हुआ है, संभाल हो गई, संभल गया, सब कुछ situation संभल गई, वो कैसे, कि बड़ी कम antibodies पैदा हुई, और बहुत थोड़ा सा blood mix हुआ था, तो ज़्यादा problem में नहीं आया child, that means after birth, the child will show some bit of anemia, थोड़ा बहुत anemia दिखा देगा, थोड़ा बहुत jaundice दिखा देगा, child में होगा, थोड़ा बहुत, लेकिन वो काबू में आने वाली चीज़ है, बहुत ही कम होगा, mild होगा, mild reaction, एनेमिया क्यों हुआ, क्योंकि थोड़े से RBC, इस mother की antibodies ने destroy कर दिये, child के RBC को तो destroy कर दिया, इसलिए एनेमिया हो गया थोड़ा बहुत, मतलब RBC कम हो गये, ये liver में तूटे, और ये किस में बदल गए, bilirubin in the liver, तो bilirubin accumulate हो गया liver में, इसलिए jaundice होता है, ऐसे बेबी को, लेकिन ये सब क्या है, mild reaction, जो कि one week में ठीक हो जाता है बेबी, ऐसा वाला, यही mother, same mother की जब second delivery हो, यानि second child is about to come for such a mother who is RH negative, such lady, तो क्या होने वाला है, तब बहुत, डेजर हो सकता है, dangerous, the expecting mother has already in the plasma antibodies, antibodies, तो antibodies पहले ही बन चुकी हैं, जो पहचानती है, RH, रीसस वाले protein को, रीसस, अंटिजन को पहचानती हैं, पहले वाले के दोरान, तो यह antibodies अभी भी हैं, तो अगर fetus, यानि second baby, RH positive है, यानि उसके RBC के ओपर RH वाला protein है, antigen है मौजूद, तो फिर गड़ बढ़, तो antibodies will fight with the antigen in the child, और उससे RBC of the child will be destroyed in huge amounts, leading to severe anemia, इसी तरह severe jaundice हो जाएगा, क्योंकि RBC डिस्ट्रॉई होंगे, लिवर में, बिली रूबिन बनेगा, RBC में से ही, जो की बहुत सारा accumulate हो जाएगा, तो पीला हो जाएगा, चाहिल, पीलापन आ जाएगा, जॉन्डिस हो जाएगा, पीलिया, and severe है ये, बहुत जादा है ये, complication, और ऐसी condition को बोलते हैं, erythroblastosis fetalis condition, इसको avoid किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि second child, ऐसी mother नहीं कर पाएगी, क्यों नहीं कर पाएगी, वो इसके लिए बचाव करना पड़ेगा, तो the mother will have to be given an injection, किसका injection, anti-rh antibodies का injection, anti-rh antibodies का injection, अगर mother को after the first delivery, प्रदान किया जाए, तो second baby में complication नहीं आएगी, कुछ भी नहीं होगा, बचाव हो जाएगा,